So you guys, एक और साथ स्टोरी शेर करूंगी आज की वीडियो में जो है टेक्स्ट मैनिफेस्ट करने वाली स्टोरी ये टाइटल देखके ही सबको बहुत सदा मज़ा आ गया होगा तो एक बहुत ही शॉर्ट स्टोरी में आपको यहाँ पे दिखाऊंगी मतलब शेर करूंगी जो की जिसने पोस्ट की है उन्होंने अपना थोड़ा सा इंट्रो दिया है I'm a business lady running a huge organization and I'm so grateful to God for that ठीके तो एक लेडी की ये स्टोरी है और उन्होंने कैसे अपने पार्टनर से text manifest किया उसके बारे में ये स्टोरी है तो इसलिए चली हम स्टार्ट करते हैं स्टोरी तो thank you all it works सबसे पहले इन्होंने लिखा है My boyfriend and I broke up two weeks ago and we have had very minimal contact since then We work together so we occasionally meet I have been using the secret and the magic to manifest him back and it's working Today at 2.30 a.m. I was not asleep yet I went to his whatsapp profile and started giving gratitude Okay, while looking at his profile picture I was saying his name and thanking him for things like taking me home the other day and thanking him for being such an amazing boyfriend While I was looking at his picture and doing this a whatsapp chat came in and it was him I am so excited and grateful we have talked and it was great I know he and I will be back together very soon So thank you all the magic does to you all So kitni bas itni si story short लेकिन इसका आप lesson अगर सीख लेंगे कि क्या ऐसा हुआ तो उन्होंने क्या किया वो उनके picture को देखके रो नी रही थी वो gratitude express कर रही थी वो imagine कर रही थी वो खुश हो रही थी जबकि उनकी बात नहीं हो रही थी दो अपतों से break up हो चुगा था उन्होंने उनके profile को देखकर भी gratitude किया उन्होंने उनको gratitude बोला उनको thank you किया उसके लिए जो भी उन्होंने किया है उसके लिए So this is the key अगर आप अपने specific person से separated हो या break up हो गया and you just want them back in your life आपको gratitude express करना है आपको अच्छा feel करना है जब आप उनको देखो उनके बारे में सोचो उनकी photos को देखो अगर आप रोएंगे complain करेंगे कि उन्होंने तो ऐसा कर दिया वो बिल्कुल ऐसे हैं ऐसे हैं अम नहीं मिल पाएंगे हम अलग हो गए हैं या रोएंगे lack feel करेंगे निराश हो जाएंगे तो यह जीज और भी लंबी चलेगी या आप कभी शायद उनको वापस manifest ना भी कर पाएं तो इसलिए तो बेजिक चीज है ना वो समझनी बहुत जरूरी है तो बस यह चोटी सी स्टोरी है जो बस मुझे दो मिनिट मी लगे स्टोरी को शेयर करने के लेकिन आपको बहुत जारा motivation मिला होगा लेसन मिला होगा तो इस चीज को जरूर प्राय करना इतने भी लोग है आप ही कर सकते हो अपने boyfriend या अपने partner के लिए gratitude express करें उनको भी thank you के message मतलब दिल से आप send करिये ठीक है just feel happy just feel happy ठीक है तो यही थी आज की success story है और आपको यह story बेचे लगे होगी helpful लगी होगी तो तब तक के लिए stay happy stay blessed and who drives to all